dharti kahe pukar ke 1969 में वैशाली फिल्म्स पताका अंतर्गत दीनानाथ शास्त्री निर्मित, दुलाल गुहा निर्देशित हिंदी भाषा की फिल्म है। जितेंद्र, नंदा, लीबी राणा, कन्हैयालाल, दुर्गा खोटे एवं संजीव कुमार इसके प्रमुख कलाकार तथा अभय भट्टाचार्य, अमोल सेन, असित सेन, ए के हनगल, तरुण बोस, मनमोहन व लीला मिश्रा सहायक कलाकार है। फिल्म में संगीत laxmikant pyarelal ने दिया तथा गीतकार मजरूह सुल्तानपुरी है। गंगाराम एक किसान मोती और शिवराम का बड़ा सौतेला भाई है। वह और उनकी पत्नी पार्वती उन दोनों को अपने बेटों की तरह पालते हैं। मोती को पढ़ाई के लिए कलकत्ता शहर भेजा जाता है और वहां वह वकील बन जाता है। गांव में वापस शिवराम गंगाराम को अपनी जमीन के टुकड़े पर खेती करने में मदद करते हैं। मोती की शिक्षा का खर्च उठाने के लिए गंगाराम ने ये जमीन गांव के साहूकार के पास गिरवी रख दी है, ये सोचकर कि मोती कमाना शुरू करने के बाद कर्ज चुका देगा। साहूकार अपनी बेटी राधा की शादी मोती से करना चाहता है और गंगाराम द्वारा स्वीकार किए जाने पर जमीन के कागजात बिना किसी भुगतान के वापस करने की पेशकश करता है। लेकिन मोती ने कलकत्ता में रेखा से गुप्त रूप से शादी कर ली और एक अमीर वकील की घरजमाई बन गई। राधा बचपन से ही शिवराम से प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है। ये सुनकर कि उसके पिता उसकी शादी मोती से करेंगे, वह शिवराम से अपने गुप्त प्रेम का इजहार करती है। स्थिति सबके लिए असमंजस वाली हो जाती है। शिवराम और मोती दोनों इन गुप्त घटनाक्रमों के बारे में गंगाराम को बताते हैं और गंगाराम एक साहूकार के पास पहुंचता है और शिवराम से राधा की शादी शिवराम से करने का अनुरोध करता है क्योंकि मोती से शादी करना अब कोई विकल्प नहीं है। लेकिन साहूकार इस अस्वीकृति को अपनी प्रतिष्ठा का मुद्दा बनाता है और।